हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all to study point. और इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं झारखंड सचिवालय का जो प्रीवियस ईयर का पेपर है उसके क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ झारखंड के कुछ इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को आप लोग लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। तो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, किस वर्ष में संथाल परगना के 18 जिलों और छोटा नागपुर को मिलाकर कर झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का गठन किया गया? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, 2000, दो, उन्नीस सौ पंचानवे, 2010 या 1990। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है, जिसको हम लोग जैक के नाम से भी जानते हैं, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष एक अलग झारखंड राज्य की मांग के लिए ज्ञापन के साथ साइमन कमीशन प्रस्तुत किया गया था? There is four option given and the correct answer is 1928। 1928 में झारखंड राज्य की मांग के लिए ज्ञापन के साथ साइमन कमीशन प्रस्तुत किया गया था। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। अगला प्रश्न है आपके सामने, झारखंड का कुल कितने प्रतिशत क्षेत्र वन क्षेत्र के अधीन आता है? ठीक है, वन क्षेत्र के अधीन आता है झारखंड का कितना प्रतिशत क्षेत्र? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा 29.95%, लगभग 30% झारखंड का जो है ये क्षेत्र जो है वन के अंतर्गत आता है। प्रश्न है आपके सामने, जुलाई 2012 तिथि पर झारखंड अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र के अध्यक्ष कौन थे? देखिए ये क्वेश्चन 2012 में पूछा गया है, ये क्वेश्चन तो नहीं पूछा जाएगा, बट आपसे इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आपको अपडेट रहना है। तो फिलहाल अगर इस क्वेश्चन की बात की जाए तो ये थे कौन, एटी जोएसिलीन, ठीक है, बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संथाली नाटककार को उनके उपन्यास राही रावण काना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा भोगला सोरेन, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। देखिए इससे पहले झारखंड सचिवालय JSSC_CGL के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के वीडियोस भी अपलोडेड हैं और कई अलग-अलग टॉपिक जैसे साइंस हो गया, जीके हो गया, करंट अफेयर, मैथ्स, रीजनिंग, सभी क्वेश्चन और उनके प्लेलिस्ट चैनल पर अपलोडेड हैं, आप उनको देख सकते हैं। और वीडियो को आप लोग शेयर जरूर कीजिएगा और जो भी क्वेश्चन मैं आपसे पूछा करूं उसका आंसर ज़रूर दीजिएगा, तो शेयर करना मत भूलिएगा। जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा, झारखंड के जाति समूह द्वारा लिखने के लिए ऑल चिकी लिपि का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, आलचिक लिपि का प्रयोग किया जाता है। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, संथाल, मुंडा, उरांव या कुरमैल, और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा Santhal. Most important question of the video. इस तरह के क्वेश्चन आपके 2012 में पूछे गए थे, तो देख लीजिए, आपको आइडिया लग जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भाषाओं को समूह द्रविड़ परिवार के संबंधित है? ठीक है, चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा उरांव और पहाड़िया। ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा झारखंड की उपराजधानी है? उपराजधानी कौन सी है आपको बताना है। आपके सामने चार ऑप्शन है, जमशेदपुर, दुमका, धनबाद या बोकारो, और ये हो जाता है दुमका। आसान प्रश्न है, आपको इसका आंसर पता होगा। क्वेश्चन है, 1761 में संथाल जनजाति क्षेत्र में किसने जमींदार और ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध प्रथम विद्रोह का नेतृत्व किया था? आपके सामने चार ऑप्शन है, तिलका मांझी, बिरसा मुंडा, जयमंगल पांडे या कुंवर सिंह। ठीक है, और इसके प्रिंट में थोड़ा प्रॉब्लम हो गई है। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर आपको खुद से देना है, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया, मैंने आपको कई बार बताया है। चार ऑप्शन आपके सामने मैंने दे दिया है और साथ ही साथ क्वेश्चन को आप लोग फिर से देख लीजिए। 1761, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर बता देती हूँ। 1761 में संथाल जनजाति क्षेत्र में किस जमींदार और ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध प्रथम विद्रोह का नेतृत्व किया गया था? तो ये तिलका मांझी। ठीक है, दसवां क्वेश्चन जो है इसको आंसर आपको कमेंट बॉक्स में खुद बताना है। बहुत ही आसान प्रश्न है और एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है, आपको इसका आंसर पता होगा। सन 1855 में किन दो भाइयों के नेतृत्व में संथाल विद्रोह फूट पड़ा था? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, ए बी सी डी। इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला अधिकांशतः वन क्षेत्र से आवृत है? आपके सामने चार ऑप्शन है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा चतरा, बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। बट अगर अभी हम लोग जो लेटेस्ट 2017 में वन सर्वेक्षण की रिपोर्ट आई है तो अगर उसकी बात करें तो अभी कौन सा है? ये है लातेहार। ठीक है, लातेहार। उस समय क्या था? चतरा। झारखंड राज्य की स्थिति में एक अलग राज्य के रूप में स्थित आया, ठीक है, स्थिति में आया, थोड़ा इसमें मिसप्रिंटिंग है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, आसान प्रश्न है ये, पंद्रह नवंबर 2000, आसान प्रश्न है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड राज्य में कितने संसद के सदस्य हैं? संसद की बात हो रही है तो ट्वेंटी हो जाएगा। जहां अगर हम लोग बात करें लोकसभा प्लस राज्यसभा, तो लोकसभा में कितने हैं? चौदह हैं, राज्यसभा में छः हैं। ये भी आपको याद कर लेना, वैसे टोटल है बीस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन सी हो जाएगा correct answer. In Lok Sabha fourteen, in Rajya Sabha six.
नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में भारतीय हॉकी टीम से संबंधित निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने राष्ट्रमंडल खेल 2010 में जीत हासिल की थी? आपके सामने चार ऑप्शन है, किरणदीप कौर, अंशुता लकड़ा, सुभद्रा प्रधान या पूनम रानी, और ये होगा अंशुता लकड़ा, ठीक है, बी हो जाएगा हमारा एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर। चित्रकला की कला जादू पटिया किसकी विशेषता है? और ये है आपका संथाल, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। सोलहवें प्रश्न पर आते हैं, झारखंड के बाएं हाथ के बल्लेबाज कौन था जिसने मलेशिया में under 19 cricket world cup 2018 जीता, साथ ही अब रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के साथ खेल रहा है? देखिए इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो जो आपका आईपीएल में जो भी प्लेयर झारखंड से रिलेटेड हैं आपको उनको अच्छे से अपडेट कर लेना है। आईपीएल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप लोग झारखंड से रिलेटेड पेपर है तो झारखंड से संबंधित जितने भी खिलाड़ी हैं इसका आंसर आपको याद होना चाहिए। फिलहाल अगर हम इस क्वेश्चन की बात की जाए तो यह है सौरभ तिवारी। ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले में बाघों के लिए संरक्षित वन स्थित हैं? चार ऑप्शन है, हजारीबाग, पलामू, रांची, गुमला, और ये हो जाएगा इसका आंसर पलामू, ठीक है, पलामू, ठीक है। अगर ऑप्शन में लातेहार दिया होता तो आपको लातेहार टिक करना है, बट अगर लातेहार नहीं तो Palamu is our correct answer. अगला प्रश्न, झारखंड के किस जिले को भारत की अभ्यक राजधानी के नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, कोडरमा, दुमका, रामगढ़ या साहिबगंज, और इस क्वेश्चन करेक्ट आंसर हो जाएगा कोडरमा, ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। झारखंड में गांव की कुल संख्या कितनी है? There is four option given and the correct answer is बत्तीस हजार छः सौ पंद्रह, ठीक है, लगभग आप इसको कह सकते हैं बत्तीस हजार छः सौ बीस, ठीक है, ये भी ऑप्शन सही होगा। केंद्रीय ईंधन शोध संसाधन जो प्रमुख शोध संस्थान, सॉरी इसमें थोड़ा मैंने गलत पढ़ लिया, केंद्रीय ईंधन शोध संस्थान जो प्रमुख शोध संस्थान में से एक है, स्थापना 1945 में किस स्थान पर हुई थी? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, धनबाद, बोकारो, रांची, हजारीबाग, और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा धनबाद, ठीक है, धनबाद। बीसवें का क्वेश्चन नंबर ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ेगा, 1789 में महाश्वेता देवी द्वारा रचित साहित्य पुरस्कार से पुरस्कृत ऐतिहासिक उपन्यास आरण्य अधिकार, जंगल का अधिकार 1777 किसके जीवन पर आधारित है? आपके सामने चार ऑप्शन है, वीर बुधु भगत, बिरसा मुंडा, तेलक खड़िया, और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बिरसा मुंडा, बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। और ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है, झारखंड के किस वर्ष 2010 में कला के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? शख्स होगा। चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा रामदयाल मुंडा, ठीक है, रामदयाल मुंडा। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये तो फिलहाल नहीं पूछा जाएगा, बट पद्मश्री जो अवार्ड मिले हैं उनकी लिस्ट देख लीजिएगा, जो भी झारखंड से संबंधित हैं इन पर्सन, उनके नाम आपको याद होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है, मरांग गोंडा नीलकंठ हुआ के लेखक कौन है? आपके सामने चार ऑप्शन है, रामदयाल मुंडा, डॉक्टर महुआ मांझी, वैष्णो देवी या निरंजन महतो। क्वेश्चन एक बार फिर से देख लीजिए आप लोग, और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा निरंजन महतो। ठीक है, एक सेकंड, हम लोग उसको फिर से देखते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन को आप लोग फिर से देख लीजिए, मरांग गोंडा नीलकंठ हुआ के लेखक कौन है? मैंने आपको बताया इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, डी नहीं होगा, डॉक्टर महुआ मांझी। और याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जयंत तालुक द्वार किस खेल से संबंधित हैं? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, क्रिकेट, कराटे, फुटबॉल या तीरंदाजी। और ये हैं तीरंदाजी से संबंधित, और ये क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में आयोजित चौंतीसवीं राष्ट्रीय खेल का शुभंकर क्या था? तो उस समय का प्रश्न है ये, तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, तो ये था छुआ। ठीक है, बी हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा का जन्म किस वर्ष में हुआ था? तो ये कब हुआ था? आसान प्रश्न, अठारह सौ किस में? अठारह सौ पचहत्तर में हुआ था। ठीक है, पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर। Tata iron and steel company का गठन कब किया गया था? चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ, उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बाईस। तो Tata iron and steel company का गठन किया गया था उन्नीस सौ सात में। ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दामोदर नदी का उद्गम कहाँ है? आपके सामने चार ऑप्शन है, पारसनाथ, छोटा नागपुर का पठार, संथाल परगना या पश्चिमी घाट। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर का दामोदर नदी का उद्गम स्थान है छोटा नागपुर का पठार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सभा पंचायत से संबंधित है? नगर सभा, जिला सभा, ग्राम सभा या गृह सभा। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्राम सभा जो है ये पंचायत से संबंधित है, तो सी हो जाएगा हमारा correct answer, option C. Question है, झारखंड की जनजातियों के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए किस वर्ष छोटा नागपुर उन्नति समाज का आरंभ हुआ था? There is four option given and the correct answer is 1915। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, देखिए अगर बात की जाए क्वेश्चन नंबर 27 की, तो एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, एक सेकेंड, 27 जो मैंने आपसे यहाँ पे डिस्कस किया, क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था कि Tata iron and steel company का गठन कब हुआ था। गठन की बात की जाए तो 1907 में हुआ था, बट उसमें उत्पादन कब स्टार्ट हुआ था? तो उत्पादन स्टार्ट हुआ था 1911 में। ये आपको याद कर लेना है, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है और ये एग्जाम में पूछा भी गया। तो देखिए यहाँ पे हमने क्वेश्चन को डिस्कस किया जो पहले के एग्जाम में पूछे गए थे, और साथ ही साथ कुछ हमने JharkhandGk क्वेश्चन को भी डिस्कस किया। तो वीडियो को आप लोग लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, और जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था दसवें क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है। Thank you so much for watching, thank you.